सेंट्रल चेन्नई के एक अपार्टमेंट में रहने वाली 11 वर्षीय मूकबाधिर किशोरी के साथ 18 लोगों द्वारा सात माह तक गैंग रेप होने की घटना सामने आने के बाद से ही इस घटना की चहुं और निंदा और विरोध होना शुरू हो गया है। आज इसी क्रम में डेफ वेलफेयर सोसाइटी के सदस्यों ने इंदिरा बाल विहार से पदयात्रा निकालकर शास्त्री चौक और अंबेडकर चौक होते हुए वापस इंदिरा बाल विहार तिराहे पर आकर पदयात्रा को समाप्त किया। सोसाइटी के लोगों की मांग है कि बच्ची के साथ हुए गैंगरेप केस में पकड़े गए अभियुक्तों के खिलाफ फास्ट ट्रैक कोर्ट में अतिशीघ्र केस चलाकर दोषियों को फांसी की सजा दी जाए, ताकि पीड़ित बच्ची को न्याय मिले और भविष्य में ऐसी घटना दोबारा ना हो सके। इसके लिए कठोर कानून भी बनाया जाए। ये घटना हमारे देश के लिए बहुत शर्मनाक घटना है। जो बच्ची बोल नहीं सकती और ना ही सुन सकती है, उसके साथ जो भी हुआ उससे देश का सर शर्म से झुक गया है। ये घटना शासन प्रशासन द्वारा जनता की सुरक्षा में बेहद दुखदाई है। ऐसी घटना फिर दोबारा ना हो, इसके लिए हमारे देश की सरकार से हमारा निवेदन है कि एक कठोर कानून बनाया जाए, जिससे हमारे देश की बच्चियां और महिलाएं खुद को सुरक्षित महसूस कर सकें।
आप देख रहे हैं CN24.